मछली की करी बनाते समय हमेशा एक शिकायत आती है, सरसों डालने से मछली कड़वी हो जाती है। लेकिन आज मैं आपको सही तरीका बताऊंगी सरसों को कितना और कब डालना है, और साथ में मसाले के जो कच्चापन होते हैं ग्रेवी में वो भी आ जाती है, तो उसे भी मैं आज आपको तरीका बताऊंगी कि बिल्कुल भी हमारे मसाले कच्चापन टेस्ट नहीं आएगा और इस मछली, जो मछली है मेरी रेहू वाली, वो कड़कड़ाती ठंड में बहुत ही टेस्टी बनेगी। तो सबसे पहले आपको मछली को धो के साफ कर लेना है और फिर डालना है उसमें नमक, और नमक डाल के इसको बाद आपको डाल देना है हल्दी। हल्दी का पाउडर आपको डाल देना है और अच्छी से इसे मैरिनेट कर लेना है। बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स करना है और इसे 10 मिनट के लिए आपको मैरिनेट करके छोड़ देना है। ये हो गया पहला तरीका। इससे क्या होंगे, जो मछली है ना, मछली के अंदर रेसे रेसे में ये पहुंच जाएगी नमक और हल्दी, और इससे मछली जो फ्राई करेंगे वो बहुत ही अच्छी तरह से हो जाएगी। तो अच्छी तरह से मैंने इसे 10 मिनट के लिए छोड़ दिया है रेस्ट करने के लिए। अब चलिए मछली चिपके ना और इसे कैसे भूनना है वो भी मैं तरीका बताऊँगी। हालांकि बहुत लोग मछली वाले नॉन स्टिक पैन में भूनते हैं, लेकिन मैं कढ़ाई में ही आपको बना के दिखाऊंगी। तो सबसे पहले आपको सरसों तेल को बहुत ही अच्छी तरह से गर्म कर लेना है, उसके बाद आपको मछली को डाल देना है और एक साइड अभी हाथ बिल्कुल भी नहीं लगाना। जैसे जैसे ये मछली पकेगी ना, बिल्कुल ही इसका कलर चेंज हो जाएगा। ये देखिए, आप देख सकते हैं कलर बहुत ही चेंज हो चुका है। और आपको लेने हैं करची, ये देखिए छोलनी वाले, ये देखिए इससे क्या होंगे, आपके जो मछली है बिल्कुल भी नहीं टूटेगी। और धीरे धीरे आपको क्या कर लेने हैं, हल्के हल्के हाथों से इसको खिसका लेने हैं। ये ईजिली खिसक जाएंगे, जो भी चिपके होंगे अच्छी तरह से निकल जाएंगे और एक भी आपकी मछली है ना बिल्कुल भी नहीं टूटेगी और बहुत ही क्रिस्पी बनेगी। मार्केट से मछली लाने का एक और भी तरीका है कि हमें कैसे पता चले कि ये बिल्कुल ही फ्रेश है और बहुत ज़्यादा ये पुरानी नहीं है। तो जब भी आप इसे भूनेंगे ना तो बिल्कुल भी नहीं चिपकेगी और बहुत ही कम तेल सोखेंगे। ये होती है जो ताज़े वाली मछली होती है, ज़्यादा जो पुराने नहीं होते हैं, उसका पहचानने का तरीका। और ये देखिए एक साइड मैंने अच्छी तरह से पलट दिया है, सभी मछली को एक साइड पलटना है। और ये काम आपको देखिए दूसरा बार मैंने पलट दिया है और एक बार आपको एक बार और घुमा के पलट लेना है। जब भी मैं बताती हूँ कोई भी रेसिपी पूड़ी वगैरह जो भी, आप उसे इसी तरह पलट के बनाएं। तीन बार पलटेंगे तो तेल बहुत ही कम सोखेंगे। ये है परफेक्ट आइडिया। आपको मछली फ्राई करते समय ये बातें का जरूर ध्यान रखना है। और हाँ दोस्तों, अगर मेरे बताने का तरीका आपको पसंद आता है तो एक लाइक जरूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। मैंने चिकन की भी रेसिपी डाली है, अगर आपने कभी नहीं बनाई है तो उसे ज़रूर बनाएं, बहुत ही टेस्टी बनती है। और फिर मैंने लिया है टमाटर। जी हाँ दोस्तों, इसमें सरसों और टमाटर और प्याज को भी मैं ऐड करने वाली हूँ, इससे इसकी ग्रेवी है ना काफ़ी टेस्टी बनेगी। तो लगभग आधा किलो से थोड़े मेरे पास ज़्यादा मछली थे और ये देखिए छोटे चम्मच जो मसाले वाले में रहते हैं वो चम्मच का यूज किया है। तो लगभग, और अगर बड़े चम्मच को माने तो समझिए डेढ़ चम्मच मैंने डाले हैं मिर्ची का पाउडर, चाय पत्ती वाले चम्मच से आधा चम्मच धनिया पाउडर और फिर मैंने डाला है जीरा पाउडर। जीरा पाउडर को आपको चार चम्मच लेना है छोटे चम्मच से, और बड़े चम्मच से ले रहे हैं तो दो चम्मच। और थोड़ा सा आपको डालना है काली मिर्च का पाउडर, जिससे इसका टेस्ट काफ़ी अच्छा आएगा। और और इसे अच्छी तरह से आपको मिक्स कर देना है। इससे क्या होंगे, मसाले जब भूनेंगे ना तो बिल्कुल भी नहीं चलेंगे, क्योंकि हम लोग ये पाउडर का इस्तेमाल कर रहे हैं, तो ये बातों का आपको ध्यान रखना है। फिर मैंने लास्ट में डाला हल्दी का पाउडर। ये मसाले हमारे तैयार हो चुके हैं और आधा किलो से ज़्यादा मछली में मैंने दो बड़े टमाटर का यूज किया है और एक मीडियम साइज के प्याज का। जी हाँ दोस्तों, इससे क्या होगा, जो सरसों जो अगर डालेंगे ना तो बिल्कुल भी कड़वी नहीं लगेगी। और ये देखिए मैंने वही कढ़ाई में तेल अच्छी तरह से हटा दिए हैं, पूरे साफ कर दिए हैं कढ़ाई को। अगर वही तेल में बनाते तो थोड़े से क्या हो जाते, जले जले टाइप से मछली हो जाते, इसीलिए मैंने पूरा हटा दिया है और क्लियर कर दिया है। फिर आपको डालना है आधा चम्मच सरसों, काली वाली मैंने लिए हैं, और जो प्याज कट करके डाले थे वो भी मैंने डाल लिया है, और दो चम्मच मैंने डाला है लहसुन का पेस्ट। अगर रेहू के मछली है तो आपको लहसुन की मात्रा थोड़ी सी कम रखनी पड़ेगी, और अगर आपके कतला मछली है तो लहसुन की क्वांटिटी थोड़ी सी ज़्यादा रखनी पड़ेगी। ये भी एक सीक्रेट टिप होता है, आप इस बात का ज़रूर नोट करें। और फिर मैंने डाला है ग्रेवी के अनुसार स्वाद अनुसार नमक, और फिर मैंने डाला है इसमें टमाटर। जी हाँ दोस्तों, टमाटर मैंने पी आगे क्यों डाला है ये भी एक तरीका मैं आज बताने वाली हूँ। टमाटर से आपको आइडिया लग जाएगा कि मसाले को कितना भूनना है। तो देखिए हल्के से आपको आधे जैसे ही टमाटर गल जाएंगे ना तो आपको क्या करना है, फिर जो मसाले हैं जो ग्रेवी वाले उसे डाल देना है। तो इसे अच्छी तरह से भूनते रहे, ये हो जाएगा, मसाले बहुत ही परफेक्ट पकते हैं। और सरसों सरसों तो बिल्कुल भी अभी यूज नहीं करना है, अभी यही मसाले डाल के भूनेंगे। और सरसों कब डालना है और कैसे डालना है आगे बने रहिए वीडियो में और पूरा वीडियो देखिए, लास्ट तक देखिए। बहुत ही अच्छी तरह से मैंने इसे समझाया है, क्योंकि हमारे घर में अक्सर मछली बनती रहती है तो मैंने बहुत एक्सपीरियंस किया है और बहुत तरह से मैं अलग अलग रेसिपी डालती रहती हूँ हमेशा मछली की, तो आप ज़रूर देखें। और और बचे हुए फ़िश के भी मैंने एक रेसिपी डाल रखी है। भुने हुए फ़िश क्या हो जाते हैं, दूसरे दिन खाए तो बिल्कुल भी टेस्ट नहीं आता है, तो उसे भी टेस्टी मैंने बनाया है। दूसरे दिन बासी वाले फ़िश को कैसे टेस्टी बनाएं वो भी आप रेसिपी जाके मेरे चैनल में देख सकते हैं। और ये देखिए मसाले हमारे बहुत ही अच्छी तरह से भून चुके हैं, क्योंकि ये हमारे टमाटर अच्छी तरह से गल चुके हैं। जो मछली की कभी रेसिपी नहीं बनाई है उसके लिए परफेक्ट है, आप ज़रूर बना के देखें। और ये देखिए सरसों, सरसों आप चाहे तो अभी डाल सकते हैं। सरसों को मैंने अच्छी तरह से पीस लिया है। हल्के से आपको कड़वापन टेस्ट चाहिए तो अभी सरसों को डालें, नहीं तो अगर आपको कड़वापन टेस्ट नहीं चाहिए तो सरसों को बिल्कुल भी अभी नहीं डालना है। लेकिन मैंने अभी हल्का सा कड़वापन मुझे चाहिए क्योंकि मैंने प्याज भी डाला है, तो मैंने अभी ही डाल लिया है। और इसे एक मिनट तक अच्छी तरह से मैं भून लूँगी। और अगर आपको बिल्कुल भी कड़वापन टेस्ट नहीं चाहिए तो आपको क्या करना है, ग्रेवी अच्छी तरह से बना लेने हैं, उसके बाद आपको सरसों के जो पीस के मैंने रखा है उसके बाद आपको डालना है। इससे क्या होगी, जो भी ग्रेवी है ना बिल्कुल भी कड़वापन नहीं होगी, क्योंकि जैसे ही सरसों डाल के आप ज़्यादा ज़्यादा भूनेंगे ना तो क्या हो जाते हैं, हमारी जो ग्रेवी है वो बहुत ही कड़वी हो जाती है। ये नॉर्मल सी बात है। अगर आप भी बहुत ज़्यादा मसाले को भूनते हैं मछली के बनाते समय तो ये बिल्कुल भी कड़वी हो जाएगी और सभी का स्वाद बढ़ जाता है। लेकिन मछली में ये अक्सर हमेशा दिक्कत होती है, तो आप ये बात का ज़रूर ध्यान रखें। और ये देखिए मैंने अच्छी तरह से मिक्स कर दिया है और सभी मसाले को आपको अच्छी तरह से पहले मिक्स करना है और अभी बिल्कुल भी मछली नहीं डालनी है। देखिए मैंने अभी नहीं डाली है। इसे अच्छी तरह से मसाले में एक उबाल आनी चाहिए, एक ग्रेवी में जब तक ये अच्छी तरह से उबाल ना आए और ये जितने फेन है ना सब थोड़े से कम ना हो जाए तब तक आपको मछली को नहीं डालना है। उसके बाद ये देखिए उबाल आने के बाद मैंने मछली को डाला है। इससे क्या होंगे, आपकी मछली भी बिल्कुल क्रिस्पी रहेंगे और जो भीगे भीगे जैसे आटे जैसे लगते हैं ना, वो भी टेस्ट नहीं आएगा और मछली का अलग टेस्ट निखर के आएगा और ये ग्रेवी ग्रेवी भी बिल्कुल इसकी लाजवाब बनेगी। और हाँ दोस्तों, एक बात का आपको और भी ध्यान रखना है, जैसे आपको गाढ़ी वाली ग्रेवी चाहिए तो थोड़े सा आपको पतले में ही उतारना पड़ेगा, जितना लेवल चाहिए उससे थोड़ा सा एक स्टेज आपको ऊपर ही उतारना पड़ेगा, तभी आपकी जाके परफेक्ट रेसिपी बन पाएगी। तो कैसी लगी आज की हमारी मछली की ये रेसिपी, ये हमें आप ज़रूर बताइएगा। तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय।